कि अब अब अपने है एसरी तस्वीर हैं हम अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं सीदीट रहे हैं प्रधान मंत्री अपने सबसे महत्वपूर दिन आने वाला है ये दिन फ्रांस के लिए दो कारणों से बेहत महत्वपूर होने वाला है क्योंकि फ्रांस के लोग जिस दिन का पूरे साल इंतजार करते हैं अब उनकी बात करते हैं नेशन प्रधानमंति पहुंच चुके हैं फ्रांस और उनका बहुत ज्यादा भव विस्वागत किया रहा है इस साल जो फ्रांस का न मुदी थे अब यह सारे जो वीडियो हैं यह सारी खबरे जब पाकिस्तान के अंदर जाते हैं तो लोग बहुत ज्यादा निरास हो जाते हैं मीडिया कहती है कि जब हमारे प्रधानमंत्री जाते हैं तो उनकी तो कोई इज्जत ही नहीं है वो तो भीग मागने के लिए आते पहले आपे वीडियो देखिए फिर हम मात करतें इस टॉपिक पर अस्वाल ये है कि जो फरांस में या कहीं पर भी हमारे प्राइम निसर जाते हैं वहां पर पाकिस्थानी मुझूद होते हैं वो वैलकम क्यों नहीं करते हैं उल्टा उनके अगेंस प्रोटेस्ट करते नजर आते हैं मेरा यह सवाल है कि मतलब जाते हैं अगर जाती हैं खरसेव Diya के प्राइम म्मदी हैं वहां पे मतलब उनके प्राइम निस्टर जाते हैं क्यों दिए यह बात हैं कर कि प्राइम मिनिस्टर वोते हैं एक एलेक्टेडर रूह आते तो पपली प्ता भी होता ना क्षूंधे दिए वीज़तो नहीं वारा के ठीरas भी मुनिकन है गया जपान के वहाँ है बहुति हुआगे पचिस्तान के प्राइमनिस्टर फ्रांस जञे थे शह पर आपने की litॉ यहाएक्षांट्स में ऐसल wearing खाय कई एक। आड अगया इंडिया की मीटिंग ही है मिंति तर्मोदी के साथ तो वह एक और ने अपना पॉलिसी बनाई हुए बिजनस की कि वह आएं हमारे साथ बिजनस करें हम आपके लिए पॉलिसी को एजी करेंगे ताकि आप खुल के बिजनस करें पाकिस्तान में यही है कि खुल के बिजनस करने दिया नहीं जा रहा है ठीक है से पहले आप ये जान लीजिए कि जिस तरह से भारत को गड़तंत्र दिवस का इंतजार रहता है लगभग उतना ही इंतजार फ्रांस को 14 जुलाई का है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जब पहुंचे हैं तो उनको पहले तो मेरा आप से सवाल यह होगा कि कैसे उनको देखे आज वो कोई एक बज़े यहां पर पहुंचे हैं हुसूसी फ्लाइट की जरी यहां पर पहुंचे हैं तो यहां के जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने मोदी साब को जो है वो रिसीव किया है रिट कार्पेटिट और हमने देखा कि बहुत ही कम जो मौक्श होते है कि जब वो फ्राइम मिनिस्टर खुद एरपोर्ट जा कि किसी भी मुल्क के सरब्राग को रिसीव करती है उसके बाद नरिंदर मोदी साब जो है वो अपने हुटल वापस जाते हैं और वहां पे कुछ टेम अराम करने के बाद यहां के जो फ्रंच सिनेटर्स हैं उनके साथ मीटिंग उनकी होती है जिसमें हिंदुस्तान और फ्रांस की दर्म्यान तालुकात के हावाले से कुछ मौईदों के हावाले से बाच्छीत की जाती है अगर पहले यह कहना है आप उनके सब कंपरिजन कर रहे हैं या वैसे बात करने कि सब्सक्राइब कर भी नहीं सकते हैं मैं पाकिस्तानी मोहब बतन पाकिस्तानी हूं ठीक है लेकि रियालिटी पसंद हूं वह रियालिटी यह है कि हम उनके सब नहीं कर सकते हैं आप उनकी बात करते हैं हम एक साधा सी निसाल ले ले लेते हैं एक घर के अंदर जो बचा सबसे ज्यादा कुमाता हो ना घर वाले उस हमोबते हैं कि उसे कि सब benefit होते हैं लिए अगर benefit आप इसे को अच्छे दे रहे हैं आप अच्छे चलते रहेंगे जहां पर आपका benefit सबकी Maintiality एक ही है वह बड़ी चीप Maintiality के हमने जहाँ में जाना जाके मांगना है अच्छा है अब पाकिस्तां नहीं है जहां पर आब आबाद करें जहां वह जाते हैं पाकिस्तां भी वह उस तरह कहीं पर आके क्यों नहीं इस बार की बेस्टिल डे परेड में फ्रांस के आसमान में भारत के राफिल लड़ा कु विमान गरजेंगे पियम मोदी को फ्रांस की इसी सेनने परेड बेस्टिल डे में बतौर चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया गया है फ्रांस ने पियम मोदी को होस्ट करने की तयारियां काफी पहले ही शुरू कर दी थी अब फ्रांस में आप देखें फ्रांस में जो मतवक्य है कि कुछ ऐसी ही डी अपने उन्हों पहले तो यह देखें कितने ही significant day पे उन्होंने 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 इन्वाइट किया मुदी को अच्छा उसके invite करने के पीछे आप reason देखें कि जनाब क्यूं हर तरफ मुदी अ उसकी तरफ से statement आती है कि जनाब यह दुनिया का सबसे significant जो relationship यह partnership हुई है और उसके बाद वो जाते हैं यहां पर पिछले दिन पिछले कुछ दिन पहले एक festival हुआ था इंडियन कल्चर को promotion के हवाले से जिसका नाम ता नमस्ते फ्रांस वहां पर वो community के साथ वो मिलते हैं वहां पर कुछ सवागिंटे की वो तकरीर करते हैं और उसमें वो community को फ्रांस और जो हिंदुस्तान के जो तालुकात हैं उसके हवाले से बताते हैं जो हिंदुस्तान के हवाले से जो वहां पर प्रोजेक्ट चल ले उसके हवाले से बता करते हैं और वह इंडियन कम्यूनिटी से करते हैं कि हिंदुस्तान बहुत ज्यादा है और वहां पर फ्रांशी सी लोगों को साथ ले के आए कंपनी ने कर सिर्माया कारी करें पाकिस्तान की प्रधानमंत्री सहवासरी जब गय थे तो उनका वीडियो वारा लुगा था जहां पर बारिस हो रही थे एक लेड़ी उनके पास चाता लेकर जाती है और यह चाता लेते हैं और लेड़ी भीगते हुए आती है इसके अलावा जब पुतिन से मिले थे मनलब प्रधानमंत्री पाकिस्तान की किसी से मिलते हैं तो कुछ न कुछ ऐसे कमेटी वाले वीडियो आ जाते हैं जो पाकिस्तान के लोग का मनुझन करते हैं इसके लावा दुनिया भर के लोग का मनुझन करते हैं और खुद पाकिस्तानी उनको अपने देश का प्रधानमंत्री नहीं मानते हैं दूसरा जब प्रदार मंतरी मोधी कहीं पर जाते हैं तो लोग सम्मान करते हैं उस देश के भी लोग सम्मान करते हैं इस कहला और जो भारतिय सम्मधा होता है वो भी वहाँ पर मोधी मोधी के नारे लगा रहा होता है वो कहता है कि मोधी है तो मुम्किन है तो यह उवराल सेन तो जाहिसी बाच है दिस देश के प्रधारमंत्री की इज़त कोई नहीं करेगा तो दूसरे देश वाली कैसे करेंगे और हम कोई मांगने तो जाते नहीं हैं हम कोई बिखारी तो ए नहीं और आपका देश का प्रधारमंत्री खुद कहता कि हम बिखारी हैं इसलिए लोग आईएगा मिलते हैं ने वीडियो के साथ नमस्कार धन्यवार जहिंद भारत